अकसर आपको गाओं में, शेहर में, हर जगा कोई न कोई ऐसा इंसान मिल जाएगा जो आपको मोटिवेट करना चाहेगा और एक्जामपल देगा बड़े बड़े लोगों की ऐसे लोगों की जिसने सफर किया है फर से लेकर अर्ष तक तो ऐसे लोगों के बारे में चर्चा किया जाता है जिसने अपनी जिन्दगी में कुछ बड़ा किया है जो बहुत खास बन गया भाई जो बहुत खास है अपने लाइफ में जो बहुत चर्चित व्यक्ति है जिसे हर कोई जानता है तो देखिए यहाँ पर एक page है Instagram पर एक ID है जिस ID के 4 million से उपर followers है और इस ID का काम ही है लोगों को motivation देना ID का नाम है motivation line और यहाँ पर देखिए इस भाई ने कुछ तस्वीर लगाया है यहाँ पर समझ रहें? अब तस्वीर किसकी? AP J. Abdul Kalam जी की समझ रहें? बाई परमानुमेन जिनोंने परमानु का आविश्कार किया भारत में जो हमारे राष्टपती रह चुके हैं बहुत बड़े साइंटिस्ट तो इनके बारे में बोला गया है कि न्यूज पेपर बेचा फिर हमारे परधान मंत्री जी नरेंदर मोदी जी जिनोंने हैट्रिक लगा दिया आज तक मुख मंत्री का चुनाव कभी नहीं हारे ना ही परधान मंत्री का चुनाव कभी हारे हैं तो मोदी जी के बारे में लिखा हुआ है कि चाए बेची उसके बाद नमबर आता है ट्रेंडिंग सुपर अष्टार खेसारी लाली आदव जी का भोजपुरी अष्टार खेसारी लाली आदव जी का कि भैश चराता था समद रहे हैं आप भैश चराता था और आज देखो अपनी मिहनत से किस बुलंदी को चूचब चुका है बाई भोजपूरी इंडस्ट्री में इससे ज़्यादा पैसा कमाने वाला कोई अश्टार नहीं आज के डेट में उसके बाद यहाँ पर एक्जामपल दिया गया है बस कंड़क्टर रजनी कांत जी के बारे में कि बस कंड़क्टर रह चुके हैं फिर अक्छे कुमार के बारे में कि वेटर रह चुके हैं उसके बाद अपना माही भाई टीकट बेचना समझ रहें फिर यहाँ पर शिखर धवन के बारे में लिखा गया है कि किसान का बेटा और उसके बाद संदीप महिश्वरी जी के बारे में लिखा गया है कि कॉलेज ड्रॉप आउट और उसके बाद नीचे एक लाइन जो है लिखा गया है कि बस यही कहना है कि कभी हार मतमानो तो बाई साहब हिंदुस्तान में खेसारी लाल याद आओ के बारे में सब को मालूम है कि आज बहुत बड़ी हस्ती है लेकिन कभी भैंस चराता था बाई साहब हाँ और ये सही बात भी है जीवन में कभी हार नहीं माननी चाहिए आप अगर कुछ बड़ा खुआप देखते हैं तो जागते हुए आँखों से देखिए और उस पे महिनत करिए आप जरूर बड़ा बनेंगे तो एक अपडेट था मुझे लगा आपकी साथ में शेयर करना चाहिए महिश पांडे आप लोग देख रहे थे भोजी उड़ एंटियो टर्यानमेंट ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करिएगा